नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar और मैं आपके साथ सरोज सिंह। देखिए, नरेंद्र मोदी की क्लास लगी है और वो क्लास हुई कहाँ पे? भाजपा कार्यालय में। बिहार के जितने भाजपा के बड़े नेता थे, जो चुनाव समिति में भी हैं, सब लोगों की एक क्लास लगी है और प्रधानमंत्री ने एक घंटे 45 मिनट तक ये क्लास ली है। तो उस क्लास में हुआ क्या-क्या? बहुत तरह की चर्चा थी कि प्रधानमंत्री रिपोर्ट देखेंगे, बात करेंगे, जो अभी तक का प्रदर्शन हुआ है पांच चरणों में उस पर रिपोर्ट मांगेंगे। बहुत सारी चीज़ें थी, आशंका थी, लेकिन प्रधानमंत्री भी चीज़ों को समझ रहे हैं। वो लगातार बिहार आ रहे हैं, ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं। वजह आप समझते हैं, जो 40 सीटें बिहार की दांव पे लगी हुई है वो नीतीश कुमार और जो भाजपा के लोकल लीडर हैं उसमें जो अड़चन आ रही है, इसको समझाने के लिए, इसको सुलझाने के लिए नरेंद्र मोदी लगातार दौरा कर रहे हैं। बार-बार कहा जाता है कि पटना में रुकते हैं, स्टे करते हैं, क्या मतलब है? तो जो जमीन से जो फीडबैक है वो भाजपा आलाकमान के पास भी है और नरेंद्र मोदी के पास भी है कि बिहार में मुकाबला कांटे का हो रहा है। ऐसा नहीं है कि यहां एक तरफा चुनाव है। लोग लाख कहें कि मोदी का मैजिक चल रहा है, सारे लोग वोट कर रहे हैं एनडीए को, जमीन पर वैसी तस्वीर है नहीं। अभी जो पांचवें चरण का चुनाव हुआ है उसमें भी साफ-साफ दिखा कि हर जगह मुकाबला कांटे का हुआ है। कोई ये नहीं कह सकता कि फला जीत रहा है, फला हार रहा है। एक अनुमान सब लोग लगा रहे हैं, लेकिन दावे के साथ कोई ये नहीं कह सकता कि फला उम्मीदवार जीत के दिल्ली जा रहा है। चाहे वो हाजीपुर का मामला हो, चाहे वो मुजफ्फरपुर का मामला हो, चाहे वो मधुबनी का मामला हो, सीतामढ़ी का भी जोड़ सकते हैं आप इसमें। बहुत दावे के साथ कोई पक्ष नहीं कर सकता। देखिए, अब जिस जो खेमे के जो है वो लोग तो अपनी अपनी बात रखेंगे ही रखेंगे, लेकिन जो न्यूट्रल फीडबैक आ रहा है वो यही है कि बिहार में मामला बहुत कांटे का है और नरेंद्र मोदी को भी इसका एहसास है। अगर वो एक घंटा 45 मिनट भाजपा कार्यालय में गुजार रहे हैं तो इसके पीछे वही आशंका है, वही डर है कि कहीं बाजी हाथ से निकल ना जाए। तो बहुत ही ठंडे दिमाग से उन्होंने समझाया अपने नेताओं को भाजपा कार्यालय में कि आपको तनाव नहीं लेना है, दिन में 10 मिनट हंसिए, जोर से हंसिए, खाना खाइए प्रॉपर और चुनाव की तैयारी कीजिए। रात में ही रणनीति बना लीजिए कि अगले दिन आपको करना क्या है।
साफ साफ आपके पास वो टास्क होगा कि अगले दिन सुबह आपको किस किस काम को अंजाम देना है। तो बहुत तरह की चर्चा शुरू हो गई। कहा यह जा रहा है कि अब बिहार का जो ऑपरेशन बिहार है वो नरेंद्र मोदी खुद अपने हाथों में ले चुके हैं। 25 तारीख को वो फिर बिहार आ रहे हैं, डेहरी में उनकी सभा होनी है। इसके अलावा और सारे कार्यक्रम वहां पर लगे हुए हैं। प्रधानमंत्री आज भी बहुत सारी रैलियों को संबोधित कर रहे हैं। रक्सौल में उनका रोड शो भी होना है। तो ये जो एक्टिविटीज़ दिख रही है प्रधानमंत्री की, वो उस फीडबैक के ऊपर है जिसमें कहा यही जा रहा है कि बिहार में मुकाबला कांटे का है और प्रधानमंत्री इसमें अंतर पैदा कर सकते हैं। प्रधानमंत्री की अगर ताबड़तोड़ सभा होती है, रैली होती है, रोड शो होता है, तो निश्चित तौर पर मतदाता आकर्षित होंगे और जो कम मार्जिन से जिसमें जीतने की संभावना है या हारने की संभावना है, उसमें जीत का मार्जिन प्रधानमंत्री के सभा के बाद बढ़ाया जा सकता है। तो प्रधानमंत्री भी इसको समझते हैं और जो क्लास उन्होंने लगाई है भाजपा नेताओं की कल भाजपा कार्यालय में, उसका भी लब्बो लुबाब यही है कि साफ साफ देखिए कि चीज़ें किधर जा रही है और आपको करना क्या है। बूथ तक पहुंचना होगा। जब तक आप बूथ तक नहीं पहुंचेंगे तब तक ये चुनाव आप नहीं जीत सकते हैं। देखिए, अब ज़्यादातर सीटें भाजपा की है, सहयोगी दलों की जो सीटें थी उसमें ज़्यादातर सीटों पर चुनाव हो चुका है। अब सब कुछ दांव पे लगा हुआ है भाजपा का। इसीलिए भाजपा ने कमान लगता है कि खुद नरेंद्र मोदी के पहल पर अब नरेंद्र मोदी ने ही संभाल लिया है। और जो ताबड़तोड़ दौरे हो रहे हैं प्रधानमंत्री के, वो इस बात के गवाह हैं कि कितनी सीरियसली इस चुनाव को नरेंद्र मोदी ले रहे हैं, जहां तक बिहार का सवाल है। तो तैयारी है भाजपा के तरफ से, तैयारी है नरेंद्र मोदी के तरफ से। 25 तारीख को वो फिर आ रहे हैं नरेंद्र मोदी, और हो सकता है कि आगे भी कोई डेट वो अपना दे, लेकिन 25 तारीख वाला कार्यक्रम उनका तय हो चुका है। तो नरेंद्र मोदी ने जो ऑपरेशन बिहार की ये कमान संभाली है, इसका अर्थ साफ साफ है कि उनको भी फीडबैक है कि मुकाबला बिहार में कांटे का है। और जिस तरह से कल जो वोटिंग हुई है, जो खबरें हैं कि 20 का बदला 24 वाला मामला पूरा पुरजोर चला है। सीतामढ़ी में क्या हुआ? क्या पासवान वोट ने तीर छाप को वोट किया है क्या? क्या हाजीपुर में तीर वालों ने पासवान जी को, चिराग पासवान को वोट किया है क्या? ये सवाल उठ रहे हैं।
अगर ये हुआ होगा तो निश्चित मानिए कि बहुत मुश्किल में फंसेगी एनडीए, खासकर सहयोगी दलों की सीटें। और अब तो आगे अब भाजपा का ही ज़्यादा प्रत्याशी है तो भाजपा का ही सब कुछ दाव पे लगा हुआ है। इसलिए नरेंद्र मोदी ने एक पहल की थी, अपने व्यस्त कार्यक्रम में एक घंटा 45 मिनट भाजपा कार्यालय में उन्होंने गुजारा और साफ-साफ संदेश दिया कि अगर 24 जीतना है तो आपको ठंडे दिमाग से काम करना होगा। रात में अपनी रणनीति बनाइए, सुबह उसको अमल करिए, हंसिए, 10 मिनट हंसिए और कूल रहिए, दिमाग को ठंडा रखिए, बहुत तनाव में रहने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर बहुत तनाव में हैं तो समझिए कि चुनाव के जीत से दूर जा रहे हैं। ठंडे दिमाग से रणनीति बनाइए और उसको बूथ तक ले जाकर उस पर अमल करिए। यही जीत का मंत्र नरेंद्र मोदी दे के गए हैं। अब देखिए 25 को जब वो लौटेंगे तो एक बार फिर समीक्षा होगी कि जो क्लास लगी है भाजपा कार्यालय में, उस क्लास का फलाफल क्या निकला, क्या सही में उनके संदेश को कनेक्ट कर पाए भाजपा के लोग या नहीं कर पाए। लेकिन एक बात बहुत कुछ साफ है, कल भाजपा कार्यालय जाने के बाद भाजपा कार्यकर्ताओं का जो है मनोबल बहुत हाई है, एकदम जोश में आ चुके हैं। जो लग रहा था कि थोड़ा ढीला पड़ गए हैं, लेकिन कल प्रधानमंत्री के इस क्लास के बाद उनमें एक नया जोश है, नई ताकत है। और अब जो आगे आने वाले चरणों का चुनाव है उसमें लगता है कि फुल्ली चार्ज रहेंगे भाजपा के लोग। और जो सहयोगी दलों के लिए एक मैसेज भी है कि उनको भी आना पड़ेगा, साथ में साथ देना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि फल्ला पार्टी का वोट फल्ला को नहीं मिला, फल्ला पार्टी का वोट फल्ला को नहीं मिला। अगर ये सिलसिला चलता रहा तो फिर दिक्कत आएगी बिहार में। आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।